नमस्कार दोस्तों, आज हम बात करेंगे दो सौ रुपये के अंदर सभी टेलीकॉम कंपनियों के जो बेस्ट प्लान हैं उनके बारे में। दोस्तों, टेलीकॉम कंपनियां अपने यूजर्स के लिए इस समय कम से कम कीमत पर ज़्यादा बेनिफिट वाले प्लान पेश कर रही हैं। अगर आप स्मार्टफोन यूज़र हैं तो कॉलिंग और एसएमएस के अलावा डेटा के लिए भी आप रिचार्ज कराते होंगे। बता दें कि मार्केट में मौजूद सभी टेलीकॉम कंपनियां एक दूसरे को कंपटीशन देने के लिए लगभग समान कीमत पर प्लान पेश कर रही हैं। हालांकि इन प्लान पर मिलने वाले फ़ायदों में थोड़ा अंतर ज़रूर हो सकता है। Jio, Vodafone, Airtel, Idea, BSNL समेत तमाम टेलीकॉम कंपनियां तकरीबन रोज़ाना अपने यूजर्स के लिए नए नए प्लान्स उतार रही हैं। इतने प्लान्स हैं कि यूजर्स भी कंफ्यूज हैं कि कौन सा प्लान बेस्ट है। तो आइए आज हम आपको बताते हैं कि दो सौ रुपये से कम में आने वाले टेलीकॉम कंपनियों के प्री प्लाट प्रीपेड प्लान के बारे में। तो दोस्तों, यहाँ पर हम कुछ शानदार आपको प्लान्स बताने जा रहे हैं। सबसे पहले हम बात करते हैं एयरटेल का एक सौ निन्यानवे रुपये वाले प्लान के बारे में। इस प्लान में एयरटेल अपने यूजर्स को रोज़ाना 1.4 जीबी डाटा दे रही है और इसकी वैलिडिटी 28 दिनों की है और इस तरह यूजर्स को कुल चालीस जी बी के आसपास महीने में यानी 28 दिन में डाटा मिलेगा। वहीं यूजर्स को अनलिमिटेड लोकल और एसटीडी कॉलिंग की भी सुविधा होगी, साथ में रोमिंग भी फ्री मिलेगी। इसके अलावा 100 एसएमएस भी रोज़ाना दिए जाएंगे। यह एक बहुत ही शानदार प्लान है उन यूजर्स के लिए जिन्हें बेसिक कॉलिंग और ठीक-ठाक इंटरनेट की आवश्यकता होती है, क्योंकि प्रतिदिन 1.4 जीबी डाटा किसी भी लिहाज से कम नहीं माना जा सकता है। दोस्तों, अब आइए हम लोग बात करते हैं जियो की। जियो का एक प्लान है एक सौ उनचास रुपये का। रिलायंस जियो के एक सौ उनचास रुपये वाले प्रीपेड प्लान में कुल बयालीस जी बी डाटा दिया जाएगा और इसकी भी वैलिडिटी 28 दिनों की ही होगी दोस्तों। और जियो एक सौ उनचास रुपये वाले प्री प्रीपेड प्लान में रोज़ाना की लिमिट एक वन पॉइंट फाइव जी बी की होगी। वहीं यूजर्स को अनलिमिटेड लोकल और एसटीडी कॉलिंग और रोमिंग भी फ्री में मिलेगी, साथ में 100 एसएमएस भी रोज़ाना दिए जाएंगे। दोस्तों, आम यूजर्स के लिए यह प्लान बेहद खास है और बहुत बढ़िया प्लान है। दोस्तों, आइए बात करते हैं जियो के एक सौ अट्ठानवे रुपये के प्लान के बारे में। तो दोस्तों, इस प्लान में रोज़ाना जियो यूजर्स को दो जी बी डाटा दिया जा रहा है। जियो एक सौ अट्ठानवे रुपये प्रीपेड प्लान में कुल डाटा पूरे पीरियड में छप्पन जी बी देगी। इस तरह से जियो एक सौ प्लान की वैलिडिटी 28 दिनों की होगी। इस प्लान में यूजर्स को अनलिमिटेड लोकल एसटीडी कॉलिंग और अनलिमिटेड रोमिंग की सुविधा भी मिलेगी। इसके अलावा 100 एसएमएस भी रोज़ाना दिए जाएंगे। वैसे भी जियो के आने के बाद से टेलीकॉम कंपनियों की मुश्किलें दोस्तों बढ़ गई हैं। जब सुपर सस्ते प्रीपेड प्लान्स की बात आती है तो जियो अपने कंपटीटर से हमेशा आगे रहता है, न केवल कंपटीशन से अधिक डेटा प्रदान करने में बल्कि सस्ता पैक पेश करने में भी। इसके अलावा यूजर्स को जियो म्यूजिक, जियो मूवीज़ और जियो टीवी जैसे ऐप्स होस्ट करने के लिए भी मुफ्त में देता है दोस्तों। अब बात करेंगे हम वोडाफोन की। वोडाफोन का एक सौ अट्ठानवे का प्लान है और ये प्लान 28 दिनों की वैलिडिटी के साथ आता है। इसमें यूजर्स को मिलेगा 1.4 जीबी डाटा डेली। इसके अलावा इस प्लान पर unlimited local calling, STD calling और रोमिंग भी फ्री में मिलती है। साथ ही यूजर्स को प्रतिदिन 100 एसएमएस भी फ्री मिलते हैं। यह एक एयरटेल के एक सौ निन्यानवे वाले प्रीपेड प्लान के टक्कर में लॉन्च किया गया था। दोनों कंपनियों के इस प्लान में आपको कोई ख़ास फ़र्क नज़र नहीं आएगा, दोनों यानी एक ही तरह के प्लान हैं। दोस्तों बात करते हैं हम लोग आइडिया की। आइडिया के एक सौ निन्यानवे का जो प्लान है, इस प्लान में यूजर्स को 1.4 जीबी डाटा मिलेगा 28 दिनों की वैधता के साथ, और कुल मिलाकर के इस 28 दिनों में आपको उनतालीस दशमलव दो जी बी का फोर जी डाटा इस प्लान में मिलेगा। दोस्तों डेटा के अलावा एक सौ निन्यानवे रुपये के इस प्लान में किसी भी नेटवर्क पर अनलिमिटेड लोकल, एसटीडी कॉल और रोमिंग कॉलिंग की सुविधा ज़रूर मिलेगी। साथ ही 100 एसएमएस भी दिए जाएंगे इसमें। अब हम बात करते हैं सरकारी टेलीकॉम कंपनी बीएसएनएल की। बीएसएनएल का एक प्लान है एक सौ अट्ठारह रुपये का प्लान, बहुत ही अट्रैक्टिव प्लान है। इस प्लान को एस टी बी एक सौ अट्ठारह के नाम से जाना जाता है। इस प्लान में यूजर्स को एक सौ अट्ठारह रुपये में रोज़ाना three G, four G, one G B data के साथ साथ अनलिमिटेड कॉलिंग की सुविधा भी दी जा रही है। इस प्लान की वैधता 28 दिनों की है, यानी 28 दिनों में अनलिमिटेड थ्री जी और four G, one G B data आपको मिलेगा। ये अन्य प्लान के कंपैरिजन में सस्ता है, इसीलिए अन्य प्लान के कंपैरिजन में थोड़ा कम डेटा इसमें मिल रहा है। दोस्तों अगला बीएसएनएल का एक प्लान है एक सौ छियासी रुपये का। बीएसएनएल के एक सौ छियासी रुपये वाले प्लान में यूजर्स को अनलिमिटेड डेटा मिल रहा है। इसके अलावा अनलिमिटेड कॉलिंग की सुविधा भी मिल रही है। इस प्लान में रोमिंग में भी अनलिमिटेड कॉलिंग की सुविधा मिल रही है। इसके अलावा रोज़ाना 100 एसएमएस भी मिल रहे हैं। इस प्लान की सबसे खास बात यही है कि इसमें कोई डेली डेटा की लिमिट नहीं है। इसमें न रिलायंस जियो की तरह डेली डेटा की लिमिट ख़त्म होने के बाद इंटरनेट स्पीड कम होगी और ना ही आपकी कोई ऐसी लिमिट है कि आपकी स्पीड के साथ साथ सर्विस भी ख़त्म हो जाएगी। तो इन सारे प्लान्स को अगर देखा जाए तो सबसे अच्छा प्लान, सस्ता और अच्छा प्लान बीएसएनएल का हमको लगता है, क्योंकि बाकी कंपनियों के जितने प्लान्स हैं वो एक सौ अट्ठानवे, एक सौ निन्यानवे रुपये में जो डेटा दे रहे हैं, लगभग one point four G B per day के आसपास दे रहे हैं, जबकि बी एस एन एल एक सौ छियासी रुपये यानी कि बाकी से कम से कम बारह से चौदह रुपये कम के महीने के प्लान में आपको अनलिमिटेड डेटा की सुविधा भी दे रहा है दोस्तों। तो आप डिसाइड करिए और देखिए कौन सी कंपनी है जो सबसे अच्छा आपको सेवा दे रही है, कौन सी सबसे अच्छी सुविधा दे रही है कम पैसे में, उसी को आप अपनाएं और इस चैनल को देखते रहें। धन्यवाद।